नमस्कार दोस्तों, kadians Cooking में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए बेस्ट किचन के टिप्स and tricks लेकर के आई हूँ जो मेरे काफ़ी काम आते हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये टिप्स आपके भी काफ़ी काम आएंगे। तो बढ़ते हैं सबसे पहले टिप की तरफ। तो आज मैं बनाने वाली हूँ सूजी का हलवा और इस हलवे को चार चांद लगाने के लिए मैं इसमें एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट डालती हूँ जिसकी वजह से इसका बहुत ही अच्छा टेक्सचर आता है और स्वाद में भी बहुत ही बढ़िया आता है। तो बस मैंने घी में सूजी डाल दी है और एक चम्मच हम इसमें डाल देंगे बेसन। तो दोस्तों बेसन अगर आप डाल देते हैं सूजी के हलवे में तो इसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है, साथ ही साथ इसका जो टेक्सचर है वो बहुत ही अच्छा आने वाला है। तो ये वाले ट्रिक आप ज़रूर से आजमाइएगा जब भी आप सूजी का हलवा बनाने जा रहे हों। याद रखिएगा कि एक चम्मच आपको बेसन डालना है, इससे बहुत ही टेस्टी वाला हलवा तैयार हो जाएगा। तो आप इस ट्रिक को ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अपने फीडबैक मेरे साथ में ज़रूर से शेयर कीजिएगा। अब है सेकंड वाला टिप। तो आज मैं पौधों के लिए फ्री वाला जो फर्टिलाइज़र होता है वो तैयार करने वाली हूँ। तो इसे तैयार करने के लिए हमें कोई बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत नहीं है। जो हम वेस्ट समझ कर के सिंक में या नाली में डाल देते हैं, बस वही हमें यूज़ करना है। तो जैसे आप देख सकते हैं मैंने एक प्लेट में आलू उबाल के रखे हुए हैं, उनको मैश कर रखा है। तो आलू जब भी आप उबालते हैं या दाल चावल धोते हैं, भिगोते हैं, तो वो जो पानी आप सिंक में फेंक देते हैं उस पानी को अच्छी तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने आलूओं को उबाला था तो कुकर में जो पानी रह गया है उस पानी को पहले ठंडा होने के लिए छोड़ दें और जब ये बिल्कुल ठंडा हो जाएगा तो आप इनको अपने पौधों में डालें। ये फ्री का फर्टिलाइज़र है, इसमें बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो आपके पौधों में काम आते हैं। अब है टिप नंबर थ्री। दोस्तों जब भी हम घी बनाते हैं तो इसके नीचे ये जो वेस्ट रह जाता है इसमें काफ़ी सारा घी होता है जो फिर हम छानते हैं तो इसमें लगा रह जाता है और काफ़ी सारा घी भी वेस्ट होता है। तो एक बेस्ट तरीका मैं आपको बताने वाली हूँ, जब भी आप घी बनाएं तो उस बर्तन में आप पानी भर दें। तो पानी ऊपर तक भर दें क्योंकि घी ऊपर फ्लोट करेगा, ऊपर आ जाएगा और जो गंदगी है वो सारी नीचे रह जाएगी। तो जो भी जितना भी घी है वो सब ऊपर हो जाएगा। उसको आप फ्रिज में में उठा करके बर्तन को रख दें और जब ये जम जाए, अच्छे से सेट हो जाए, तब हम इसको निकालेंगे। तो आप देखेंगे कि पूरा घी अच्छे से निकल आता है, कुछ भी इसमें से वेस्ट नहीं होता है। तो ये आप देख सकते हैं पूरा घी जो है वो पानी के ऊपर आ चुका है। तो मैंने इसे एक बर्तन में निकाल दिया है। तो ये आप देख सकते हैं बहुत सारा घी इस तरीके से हमारा निकल आता है और कुछ भी इसमें से वेस्टेज नहीं होती है।
और बस अब इस घी को हम मेल्ट करेंगे और फिर एक एयर टाइट डब्बे में डाल करके रख लेंगे। तो इस तरीके से आप घी की जो भी वेस्टेज होती है उससे आप बच सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं सारा घी मैंने निकाल लिया है और अभी बस ये नीचे का जो वेस्ट है इसे आप छान करके डस्टबिन में डाल दीजिएगा। डायरेक्टली ऐसे ही सिंक में मत डालिएगा, सिंक ब्लॉक हो जाएगा। और ये घी आप देख सकते हैं सारा मैंने सेपरेट कर लिया है। इसे हम गर्म करेंगे और गर्म करने के बाद में हम इसे एक डब्बे में डाल करके रख लेंगे। तो ये देखिए घी मेल्ट होना शुरू हो चुका है। लो हीट पे इसे अच्छे से गर्म कर लेंगे और इसके बाद में हम इसे ठंडा होने के बाद एक एयर टाइट डब्बे में डाल करके स्टोर करके रख लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं खूब सारा घी निकल आता है, कुछ भी वेस्टेज नहीं होती है। फ्रेंड्स, अगर वीडियो थोड़ी सी भी यूज़फुल लग रही है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए। अब है टिप नंबर फोर, अगर आप अदरक और लहसुन का पेस्ट तैयार कर रहे हैं, किस तरीके से तैयार करना है इसकी वीडियो मैंने शेयर कर रखी है, नीचे लिंक मैं दे दूँगी डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट में भी मैं आपको आपके लिए शेयर कर देती हूँ, तो वहाँ से आप चेक कर लीजिएगा। तो अदरक लहसुन के पेस्ट को अगर आप साल भर तक स्टोर करके रखना चाहते हैं तो आप इस तरीके से प्लेट में फैला लें। तो ये आप देख सकते हैं जितनी भी आपको अपनी सब्जियों में रेसिपीज़ में डालना होता है उतना आप इस तरीके से चम्मच की मदद से डाल सकते हैं। और डालने के बाद में आप इसे फ्रीज़र में स्टोर करके रखिएगा। तो ये देखिए इसे एयर टाइट डब्बे में डालने के बजाय जो कि आप फ्रिज में रखते होंगे और वो कुछ टाइम के बाद में फिर ख़राब होने लगता है, तो 15-20 दिन के बाद में उसमें से स्मेल आने लग जाती है। तो फ्रीज़र में आप स्टोर करके रख लीजिए। तो फ्रीज़र में रखने से पहले आपको इस तरीके से कवर कर देना है ताकि फ्रीज़र में इसकी जो स्ट्रॉन्ग स्मेल है वो फैले ना। और जब ये अच्छे से सेट हो जाएगा, जम जाएगा, तो इसके बाद में आप एक ज़िपलॉक बैग में एयर टाइट डब्बे में डाल करके फ्रीज़र में ही रखिए। जब भी आपको अपनी सब्जियों में इसे डालना है तो तुरंत ही निकालें और वापस से आप उसे फ्रीज़र में रख दें। तो ये बहुत ही आसान सा तरीका है, सिंपल सा तरीका है। इस तरीके से आप लहसुन और अदरक के पेस्ट या कोई भी आप जैसे सिर्फ अदरक का पेस्ट बना करके रखना चाहते हैं या सिर्फ लहसुन का पेस्ट बना करके रखना चाह रहे हैं तो आप उस पेस्ट को लॉन्ग टाइम के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। आपका टाइम भी काफ़ी बच जाएगा कुकिंग के समय। और ये देखिए बहुत ही आसान और ज़बरदस्त तरीका है, तो इस टिप को आप फॉलो ज़रूर से कीजिएगा। अब है अगला मेरा टिप, तो यह है गुलगुले की रेसिपी, बहुत ही टेस्टी झटपट वाली रेसिपी है। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर गेहूँ का आटा ले लिया है, दो कटोरी दो कटोरी गेहूँ के आटे के लिए एक कटोरी मैंने ली है चीनी और अभी मैं एक कटोरी ही पानी ले रही हूँ और मैं इसे गैस पे गरम कर लूँगी जब तक कि चीनी घुल नहीं जाती है।
या फिर आप गैस पे रखे बगैर भी चम्मच से घुमाते हुए इसे मेल्ट कर सकते हैं, लेकिन मैं अभी गैस स्टोव पे इसे रख करके तुरंत ही इसे चीनी को मेल्ट कर लूँगी। तो चीनी अच्छी तरीके से डिज़ोल्व हो चुकी है तो बस अब हम इसे गेहूँ के आटे में डाल करके मिक्स कर लेंगे। तो थोड़ा थोड़ा डाल करके मिक्स करिए, नहीं तो इसमें एकदम से लम्स बन जाते हैं। तो ये देखिए सारा पानी मैंने डाल दिया है। अभी एक कटोरी पानी मैं और ले लूँगी और फिर वो भी मैं धीरे धीरे इसमें डाल दूँगी। तो लगभग दो कटोरी गेहूँ के आटे में डेढ़ कटोरी पानी का यूज़ हुआ है। तो ये आप थोड़ा थोड़ा डालें और मिक्स करें। बैटर हमें ज़्यादा पतला नहीं रखना है तो ये हमें थोड़ा सा गाढ़ा वाला ही बैटर चाहिएगा। और अगर आप गुलगुले तुरंत ही बनाना चाहते हैं तो आप इसे, इसमें थोड़ा सा बेकिंग पाउडर ज़रूर से डाल दीजिए ताकि वो सॉफ्ट और फ्लफ़ी तैयार हो जाएँगे। लेकिन मैं इसे, इसमें बेकिंग पाउडर ऐड नहीं कर रही हूँ तो इसे मैं इस तरीके से बैटर को मिक्स करने के बाद में ढक करके दो घंटे का रेस्ट दे दूँगी और फिर इसमें अच्छे से आप देख सकते हैं जालियाँ बन रही है तो ये बहुत ही सॉफ्ट गुलगुले तैयार भी होएँगे। तो ये आप देख सकते हैं डेढ़ कटोरी जितना पानी यूज़ हुआ है तो बस इसे मैं रख दूँगी कुछ देर के लिए और बाद में दो घंटे के बाद में मैं इस, इसे तैयार करूँगी। तो आप इसमें अभी जालियाँ देख सकते हैं तो ये एकदम से दो घंटे के रेस्ट में अच्छे से ये जो आटा है ये फूल जाता है। तो अभी मैंने हाथों को गीला कर लिया है और इसके बाद में तेल, गरम तेल में हम इसे डाल देंगे। तेल को पहले अच्छे से गरम कर लें और जब तेल अच्छा गरम हो जाएगा तो आप इसे मीडियम हीट पे, मध्यम आंच पे इस बैटर को आप इसमें डाल दीजिए। और ये देखिए, ज़्यादा बड़े गुलगुले नहीं रखने हैं, नहीं तो वो अंदर से कच्चे रह जाएँगे। छोटे-छोटे ही डालिए और फिर ये फूल जाते हैं। तो ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी स्नैक तैयार हो जाएगा, एक स्वीट डिश तैयार हो जाएगी। तो जब भी कुछ मीठा खाने का मन करे तो ये फटाफट वाली रेसिपी को आप ट्राई कर सकते हैं और इसे आप बाहर एयर टाइट डब्बे में डाल करके स्टोर करके रख सकते हैं। चार पाँच दिन तक ये ख़राब भी नहीं होता है। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त टेस्टी भी बनते हैं, तो आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो इसी तरीके से मैं दूसरा बैच भी इसमें डाल रही हूँ। तो आप देख सकते हैं ये कितने सुंदर लग रहे हैं और ये खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट बने हैं। सिंपल सी चीज़ों से मैंने इन्हें तैयार किया है, तो आप भी इस तरीके से तैयार कर सकते हैं। तो दोस्तों ये मैंने आज चीनी के गुलगुले बनाए हैं। इसी तरीके से हम गुड़ के भी बना सकते हैं। जो ट्रेडिशनल तरीका होता है वो गुड़ से बनाने का होता है, लेकिन कई बार ऐसा हो जाता है हमारे गुलगुले खाने का मन है लेकिन घर पे गुड़ नहीं है, तो चीनी से भी हम इसे बना सकते हैं। अंदर से बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं और बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो फ्रेंड्स ये थी मेरी आज की वीडियो। I hope आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो इसे लाइक किए बगैर बिल्कुल भी ना जाएं और इसे शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड्स में, ताकि वो भी इनमें से कुछ ऐसे टिप्स को फॉलो कर सके, उनका भी काम और आसान और बेहतर बन सके। तो फ्रेंड्स कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा आज की वीडियो में आपको सबसे अच्छी और बेस्ट टिप कौन सी लगी।
मेरे चैनल पे मैंने बहुत सारे किचन टिप्स शेयर कर रखे हैं आप लोगों के लिए। अगर आप देखना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में ज़रूर से चेक कीजिएगा। और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मैं इस तरह की जब भी वीडियोस लेकर के आऊँ आप तक तुरंत ही पहुँच जाए। तो उसके लिए घंटी को भी याद से दबा दें। और हाँ दोस्तों, लाइक किए बगैर बिल्कुल भी ना जाएं वीडियो अगर यूज़फुल लगे। Thank you for watching, stay connected.